You started filming?
Absolutely not.
Okay. Have you seen a script?
No.
Okay. All right.
Has there been a Zoom call?
There's no contract.
Okay, well, there you go.
Okay, that's All right.
Okay. There. You're like, oh, okay.
Now we understand.
Elizabeth breaking it down.
तो आज मैं बात करूंगा मार्वल की कुछ न्यूज़, अपडेट्स एंड रूमर्स के बारे में। तो मेरा नाम है अशरफ, आप देख रहे हैं Mcu Master. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आप में से बहुत जन ये जानना चाहते हैं कि एलिजाबेथ ओल्सन ने मार्वल के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है या फिर नहीं किया है, यानी कि स्कारलेट विच का नेक्स्ट अपीयरेंस हमें कहाँ पे दिखाई देगा। तो रिसेंटली एलिजाबेथ ओल्सन एक शो पे गए थे जहाँ पर उन्हें पूछा गया था उनके कॉन्ट्रैक्ट के बारे में कि मार्वल के साथ कुछ न्यू कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है या फिर नहीं किया है। उसके रिप्लाई में उन्होंने ये कहा है कि मार्वल स्टूडियोज़ के साथ उन्होंने अभी तक कोई न्यू कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं किया है, यानी कि उन्हें नहीं पता है कि स्कारलेट विच हमें फिर से कब और कहाँ पे दिखाई देगी। तो ये ऑफिशियली स्टेटमेंट दिया है एलिजाबेथ ओल्सन ने, बट हम सबको पता है कि एलिजाबेथ ओल्सन हमें एगाथा की सीरीज़ में दिखाई देगी। एक तो अपीयरेंस होगा कौन से ना कौन से एपिसोड में, और एवेंजर्स फाइव आ रही है, एवेंजर्स सिक्स आ रही है, वहाँ पे भी हमें एलिजाबेथ ओल्सन है स्कारलेट विच या फिर वांडा कह सकते हैं उस रोल में हमें दिखाई देगी, ये हम सबको पता है। अब कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है नहीं हुआ है वो क्यों नहीं बताना चाह रही है या फिर सच में नहीं हुआ है वो तो उन्हें ही पता है, बट उन्होंने ऑफिशियली ये स्टेटमेंट दिया है कि कॉन्ट्रैक्ट अभी तक साइन नहीं हुआ है और उन्हें नहीं पता है कि नेक्स्ट अपीयरेंस कहाँ पर होगा स्कारलेट विच का। So let's come on to the next topic, और नेक्स्ट टॉपिक है Avengers the Kang Dynasty movie. तो रिसेंटली वैरायटी, जो कि एक हॉलीवुड ट्रेड वाला है, जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों को मैं बता रहा हूँ, तो वैरायटी ने ये बताया है कि Avengers the Kang Dynasty movie का प्रोडक्शन शुरू होगा नेक्स्ट ईयर में, यानी कि 2024 में, यानी कि फिल्मिंग शुरू हो जाएगी। लेकिन बहुत से स्कूपर्स ये कह रहे हैं कि अगले साल यानी कि 2024 में एवेंजर्स the Kang dynasty की फिल्मिंग नहीं शुरू होगी। उनके मुताबिक मूवी को पीछे धकला जाएगा, यानी कि डिले किया जाएगा। तो देखते हैं, हमें वक्त के साथ पता चल जाएगा। फॉर now variety ने ये कहा है कि एवेंजर्स the Kang dynasty का प्रोडक्शन यानी कि फिल्मिंग शुरू हो जाएगा नेक्स्ट ईयर में, यानी कि 2024 में। और अब बात करते हैं जो मैंने सुना है, तो मेरे सोर्स से मेरे को ये पता चला है कि जेना ओर्टेगा, आप लोगों को पता ही होगा कि वो कौन है, तो जेना को ऑफर किया है वाइट टाइगर का रोल, और वाइट टाइगर हमें दिखाई देगी डेयरडेविल बॉर्न अगेन में। तो देखते हैं कि वो कॉन्ट्रैक्ट साइन करती या नहीं करती है। अभी तक मुझे कुछ पता नहीं है कि उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है या फिर नहीं किया है। सिर्फ इतना पता चला है कि उन्हें ऑफ़र किया गया है वाइट टाइगर का रोल फिर से। एक बार पहले भी किया गया था, अब फिर से किया गया है। Let's see कि वो एक्सेप्ट करती है या फिर नहीं करती है, तो वेट करते हैं। तो उम्मीद है आप लोगों को ये सारे टॉपिक्स अच्छे लगे होंगे। बहुत ही अच्छे अच्छे टॉपिक थे तीनों, Elizabeth Olsen, Avengers the Kang Dynasty, Jenna favourite है मेरी, एलिजाबेथ ओल्सन भी फेवरेट है मेरी। तो इस वीडियो को लाइक करो और कोई न्यू बंदा है बंदी वो चैनल को शेयर सब्सक्राइब करो। तो मैं मिलता हूँ वैसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, टिल then channel को शेयर करो।